ओके, तो आप सभी का स्वागत है इस नए अध्याय में, जहां पे हम लोग सीखने वाले हैं micrometer Screw Gauge के बारे में। अब ये वर्नियर कैलिपर का भी बाप है, ये उससे भी बेहतर इंस्ट्रूमेंट है। अगर आपको इतनी बारीक चीज़, इतना पतला वायर का डायमीटर निकालना है तो ये भला वर्नियर कैलिपर से कैसे निकलेगा, नॉर्मल रूलर से कैसे निकलेगा, नहीं निकल पाएगा। तो ये जो है वायर, हम इसका डायमीटर कैलकुलेट करने के लिए इस डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम है micrometer Screw Gauge. सभी लोग को एक बात मैं जो बता रहा हूं अभी, अपने पूरे होशो हवास में कान खोल के, आंखें चौड़ी करके सब लोग बहुत ध्यान से सुनेंगे, कान खुले रख के, कि कोई भी इसे यहां से नहीं पकड़ेगा। यहां से पकड़ा तो रीडिंग गलत, यहां से पकड़ेंगे, यहां से घुमाएंगे। अब देखो, हम सबकी ताकत अलग अलग है, है ना, हम सबके अंदर अलग अलग जान है। यहां से पकड़ोगे तो अलग अलग जान लगा सकते हो, रीडिंग अलग अलग आ सकती है। लेकिन यहां से कोई कितनी भी जान लगाए, ज्यादा जान नहीं लगा सकता। रीजन ये है कि ये एक पॉइंट के बाद फोर्स झेल नहीं सकता, आगे बढ़ जाता है। देखो, ये देखो, ये नहीं घूमेगा, सिर्फ ये घूमता रहेगा। ये देखो, सुनो, इसके बाद ध्यान से सुनो, रुको इधर दिखाओ, मेरे माइक के पास इसकी आवाज सुनाना पड़ेगी। Can you hear that sound? तो हर किसी को लिसन, जब भी कोई इस पे ज्यादा ताकत लगाएगा, जैसे कि खुला हुआ था, इसको बंद करने के लिए जब भी कोई ज्यादा ताकत लगाएगा तो बेसिकली ये एक वैल्यू के बाद आगे निकल जाएगा, लेकिन ये दबेगा नहीं अंदर, ये अंदर नहीं जाएगा। ये देखो, दिख रहा है, सुनाई दे रहा है, टिक टिक का साउंड आ रहा है कि नहीं? हाँ, तो बेसिकली ये जो है सब लोग यूनिफॉर्म ताकत लगाएं, इसलिए ये बनाया गया है, यूनिफॉर्म ताकत लगे, ठीक है। क्योंकि अरे किसी कोई यहां से ताकत लगे दबाया तो ये भी तो दब सकता है ना, इसकी वैल्यू चेंज हो सकती है, तो कोई ऐसा दबा ना पाए कोई जबरदस्ती चीजों को, इसलिए ये बनाया गया। तो अब हम इसे लेंगे और इसमें फंसाएंगे, इसे घुमाया, बस हो गया, लॉक हो गया, समझ लो एक तरीके से। टिक टिक आवाज आ रही है ना, बिल्कुल सही जगह पे लॉक हो गया। अब इसकी रीडिंग निकालेंगे, लेकिन रीडिंग निकालने से पहले सबसे जरूरी क्या होता है, क्या होता है? Zero Error निकालना। अरे पहले बंद करके देखो कि डिवाइस 0 0 पे है कि नहीं। एक सेकंड, पहले मैं इसे खोलता हूं। यहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है, जो दिखाई दे रहा है उसका नाम है मेन स्केल। जो दिखाई दे रहा है उसका नाम क्या है? Main scale. यहाँ पे जीरो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? इसका जीरो। और लिसन, ये देखो, ये देखो, ये पूरा 100 का है। अरे देखो देखो, जीरो दिख रहा है इसमें, ये सर्कुलर स्केल 0, ये 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, वापस से जीरो आ गया, मतलब 100 आ गया। Are you guys getting it? इसमें 100 डिवीजन हैं यार। मेन स्केल पे सबसे छोटा डिवीजन कितना मेजर कर सकता है, कौन मुझे बताएगा? सबसे छोटा डिवीजन कितना मेजर हो सकता है? 0.1, करेक्ट, 0.1 ही हो सकता है। अकल के पुतलो, ये एक एक गैप जो है ना, अरे 5 लिखा है ना, ये 5 मिलीमीटर में लिखा है, मिलीमीटर यानी कि 0.5 सेंटीमीटर, अरे आधा सेंटीमीटर है ये। और ये देखो, ये देखो, 0 से 10 के बीच में 10 लाइन्स है ना। अरे ये 10 नहीं है, ये 10 मिलीमीटर में लिखा है भाई, 1 सेंटीमीटर है ये। अरे 10 मिलीमीटर नहीं है, क्या है ये? 1 सेंटीमीटर है। ये 10 जो लिखा है ये 1 सेंटीमीटर है। और 1 सेंटीमीटर में हमें लाइंस कितनी दी हुई है? 10 दी हुई है, तो एक जो लाइन है वो कितनी है? 0.1 की है। तो एक सेकंड, एक सेकंड, इधर देखो, सुनो, ध्यान से सुनो बेटा, ध्यान से सुनो।
सबसे शॉर्टेस्ट तरीका दुनिया का यही है Least Count निकालने का। क्या तरीका है? Smallest division on the main scale, जो कि है 0.1 centimetre divided by total number of divisions on the circular scale. अरे जो भी सेकेंडरी स्केल है, चाहे वो वर्नियर स्केल हो, चाहे वो सर्कुलर स्केल हो, चाहे वो कैसे भी स्केल हो, उससे डिवाइड करते हैं ना। वर्नियर स्केल जब था तो 10 थे ना, 10 से डिवाइड किया था। यहाँ पे क्या वर्नियर स्केल है क्या? नहीं, सर्कुलर स्केल है। सर्कुलर में कितने हैं? 100 है ना, तो 100 से डिवाइड करो तो आंसर कितना आएगा? 0.001 सेंटीमीटर। इसका Least Count वर्नियर कैलिपर से बेहतर है। लेकिन ये जो मैंने आपको तरीका बताया, ये स्टैंडर्ड तरीका नहीं है इसका, ये एक ट्रिक वाला तरीका है। इसका स्टैंडर्ड तरीका कुछ और है, वो स्टैंडर्ड तरीका सुनेंगे जरा ध्यान से, वो भी एक बार जरा सीख लेंगे। ये देखिए, इसको बंद किया पूरा, इसको पूरा बंद किया, ठीक है। बंद करने के बाद ये देखो यहाँ पे मुझे ना ये 0 और अप्रोक्सीमेटली 10 दिख रहा है, 10 कोइंसाइड हो रहा है, मतलब इसमें Zero Error है। हाँ, इसमें Zero Error है। वो Zero Error कितनी है वो बाद में निकालेंगे, अभी तो फिलहाल हम लोग क्या देख रहे हैं, Least Count कैसे निकालते हैं वो सीख रहे हैं। तो सुनो, 0 और यहाँ पे 10 दिख रहा है। अब इस 10 को याद रखो, इसको अब घुमाने का ध्यान से, ये देखो 0 ढक गया ना पूरा, अरे अंदर का 0 की जो लाइन है वो ढक गई है, 0 आधा दिख रहा है, अंदर की 0 की लाइन ढक गई है कि नहीं ढक गई है? हाँ। अब सुनो, इसको है ना 10 घुमा के वापस से इधर ही 10 लेके आओ। ओके, एक बार हो गया, दो बार हो गया, 10 को इधर ही लाना है वापस से, 3 बार हो गया, 4 हो गया, 5, 6, 7, करेक्ट, 8, उसके बाद में 9, और फिर ये लास्ट, एकदम आराम से, एकदम आराम से 10। मुझे बताओ कि अभी कितना सेंटीमीटर खुल गया ये आगे? 1 सेंटीमीटर खुला है, 0 पे था शुरू में, अब ये 10 पे पहुंच गया है, 1 सेंटीमीटर खुल गया है। सभी लोग देखने का, सुनो कितना चला, ये देखो, इसको बोलते हैं पिच, हाँ पिच, पिच बोलते हैं इसको। कितना चला मेन स्केल पे? 1 सेंटीमीटर चला। कितने रोटेशंस किए थे? 10 रोटेशंस किए थे, तो पिच हो गया इसका 0.1 सेंटीमीटर। हाँ के ना? अब जो पिच है 0.1 सेंटीमीटर का, उसको डिवाइड कर देने का total number of vernier scale divisions, vernier नहीं है यहाँ पे, सर्कुलर स्केल डिवीजन, और वो कितने हैं? 100 हैं। आंसर आ गया 0.001। अरे कितना बचकाना तरीका है, समझे कि नहीं? अरे 10 बार घूमने से कितना चला? 1 सेंटीमीटर, यानी कि एक बार घुमाते तो कितना चलता? 0.1। अरे 0. समझ में आया, 1 डिवाइड बाई 10। अरे एक बार, सॉरी 10 बार घुमाने से 1 सेंटीमीटर चला, तो एक बार घुमाते तो कितना चलता? 0.1। कैसे निकाला वो? 1 डिवाइडेड बाई 10 से निकाला, 1 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई 10, तो 0.1 आ गया। और फिर उसको पिच को डिवाइड कर देना है total number of divisions on the circular scale, जो कि 100 के। तो ये भी इजी मेथड है ना, समझे कि नहीं समझे भाई? लेकिन पहले वाला और भी ज्यादा आसान है कि सबसे छोटा डिवीजन देख लेने का मेन स्केल पे, जो कि आपको मालूम है 0.1 है, और उसको 100 से डिवाइड कर देने का, that's it. Have you guys understood? समझ में आया? Now listen, ये Least Count का याद रखो भाई, 2 मार्क्स इसके हम लोग ने एग्जाम में रखे हुए हैं, तो Least Count निकाल के दिखाओगे तो तुमको 2 मार्क्स मिलेंगे एग्जाम में, ठीक है। चलिए ये तो हो गया। अब Zero Error चेक करते हैं, ठीक है। तो आप बच्चे, आप इसे पकड़िए और घुमाइए अच्छे से, यहां से पूरा बंद करिए इसको, नीचे से पकड़ो यहां से अच्छे से, बताओ कि Zero Error फाइनली कितना आ रहा है।
तो Zero Error दिखाइए बेटा ध्यान से एकदम, कितना है आपको, कितना दिखा रहा है? तो बेसिकली हमारी जो स्टूडेंट है उसने बताया कि जीरो सर नीचे है और सेवेंथ वाली जो रीडिंग आप देख सकते हैं कि जीरो के ऊपर ऐसा लाइंस गिनी है 1 2 3 4 5, तो देखो पांचवी बड़ी लाइन है, उसके ऊपर और दो लाइंस जाएंगे ना तो वहां पे वो जो लाइन है सेवेंथ वाली लाइन जीरो के ऊपर, अरे 0 और 10 आपको दिख रहा है, उसमें से जो सेवेंथ वाला है वो सेवेंथ वाला लाइन जो है मेन लाइन से मैच हो रहा है, जो मेन लाइन हमारी थी है ना उससे मैच हो रहा है, तो सेवेंथ वाला, तो इसको हम कहते हैं पॉजिटिव Zero Error और नोट करते हैं +7 +7। Are you guys getting it? इसका Zero Error कितना है? +7। चलिए दूसरा micrometer Screw Gauge लाइए, उसका भी चेक कर लेते हैं। तो ये है हमारे पास, देखिए पहला वो था, दूसरा वाला ये है micrometer Screw Gauge. तो इसमें चेक कर लेते हैं Zero Error कितना है। तो इसके Zero Error की शक्ल ये है आपका 1 2 3 3 है, थर्ड वाला है ना, थर्ड वाला जो अरे मतलब तीसरे और चौथे के बीच में है, बट थर्ड हम लोग इसको नोट करेंगे। अकल के पुतलों देख पा रहे हो कि नहीं देख पा रहे हो तुम लोग? तो बेसिकली जो थर्ड वाली लाइन है, ये थोड़ा फ्लैश लाइट से और गंदा दिख रहा है, जो थर्ड वाली लाइन है, हाँ करेक्ट, तो जो थर्ड वाली लाइन है बेसिकली वो थर्ड लाइन मैच हो रही है इससे, तो इसका Zero Error जो है +3 है। तो ये देखिए ये तीसरा वाला मैंने ले लिया, इसका भी Zero Error चेक करते हैं। और पिछले वाले का देखिए, सबसे पहले वाले का कितना था, +7 था, उसके बाद वाले का +3 था। अब इसका जो दिख रहा है देखो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, देखो ये दिखा रहा है आपको, एक सेकेंड, 90 के ऊपर दिख रहा है। हाँ अरे ये जो अरे बाबा ये मेरी उंगली किधर गई, यहाँ इधर। तो ये देखो ये जो जीरो वाली लाइन है, मेन लाइन मैच हो रही है किससे, 90 के ऊपर, जस्ट 90 के ऊपर, 90 के ऊपर एक लाइन, तो यानी कि 91 अगर दिख रहा है तो इसको 91 नोट नहीं करने का, अरे 100 में से 91 माइनस करने का और माइनस में लिखने का, ये नेगेटिव Zero Error है। अगर आपको 50 के ऊपर कुछ भी दिखा तो नेगेटिव Zero Error है, 50 के नीचे जो भी दिखा पॉजिटिव Zero Error है। Are you understanding it? तो 10 दिखा अगर तो +10, 90 दिखा अगर -10, -90 नहीं, 90 दिखा तो -90 नहीं है, 100 में से माइनस करने का, नेगेटिव Zero Error. अरे जैसा वर्नियर कैलिपर में किया था भाई नेगेटिव के लिए, ये नेगेटिव Zero Error के लिए माइनस करना पड़ेगा 100 में से, वहां पे 10 में से माइनस किया था, यहाँ पे 100 में से करेंगे क्योंकि यहाँ पे 100 लोग हैं सेकेंडरी स्केल में, वहां पे सेकेंडरी स्केल में 10 लोग थे वर्नियर कैलिपर में। हाँ के ना कल के बदलो। अरे तो तुम लोग को मैं तुम लोग को एक ट्रिकी बोल दे रहा हूँ, तुम लोग क्यों सोच रहे हो इतना? अगर मुझे दिखा 30 तो +30 आंसर है, अगर दिखा 70 तो -30 आंसर है। अरे -70 है ही नहीं मिस्टर अदनान, आप गलत बोल रहे हैं। अगर 12 दिखा तो +12, 88 दिखा तो -12। अरे 100 में से 88 माइनस करो और फिर माइनस में लिखो। अकल के बदलो समझ में आया कि नहीं? तो पहले हमको कितना दिखा था, एक वाले में कितना दिखा था सबसे स्टार्टिंग वाले में, उसमें +7 दिख रहा था। अरे कहाँ गया +7 वाला, लाओ इधर, लाओ भाई लाओ, सब सारे लाओ, कहीं ना कहीं तो होगा +7 वाला, पता नहीं कौन सा वाला है।
ये तो नेगेटिव है पहला, ये दूसरा, हाँ ये है +7 वाला, ये +7 वाला, ध्यान से देखो। तो इसमें अरे भैया जीरो जो है अपना, उसके ऊपर की जो सातवीं लाइन है वो सातवीं लाइन इधर मेन स्केल से मैच हो रही है, जो जीरो के ऊपर की सातवीं लाइन है वो मैच हो रही है। तो बेसिकली इसका +7 है, इस वाले का 91 वाला मैच हो रहा है, तो इसका -9 है। और इस वाले का जो है ये कितना है भाई, ये तो तुम्हारा कुछ अजीब ही विचित्र दिख रहा है, कुछ दूसरी दुनिया का। इसका 20 के ऊपर है यार, 22 है, तो कितना इसका एरर कितना है, +22 है, +22 है। अरे हाँ क्या ना, अगर इसमें दिख रहा होता 75 सपोज, तो -25। अरे कितना ईजी है, तुम्हारी जिंदगी की मैंने एकदम आसान बना दी है। हाँ क्या ना, कुछ ज़्यादा कैलकुलेशन करना ही नहीं है। 60 70 80 कुछ भी दिखा तो माइनस में लिखो, 100 में से माइनस करके, 100 में से पहले माइनस करो फिर माइनस में लिखो। अरे समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो भाई? Very nice. तो अभी हम लोग क्या करते हैं, है ना, समझे ना? हाँ, तो अब इस प्यारे वाले में से हम लोग करते हैं जिसमें सिर्फ 7 का एरर है। नहीं 7 का किधर गया भाई, 7 वाले से कर लेते हैं, ठीक है, एकदम ईजी वाले से। तो बेसिकली अरे नहीं ये ज़्यादा बड़ा दिख रहा है, 7 वाला किधर गया भाई, लाओ। अरे किसी से भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। मैं खाली थोड़ा और लाइफ को ईजी बनाने के लिए 7 वाला ले रहा हूँ। किधर है भाई मेरा 7 वाला? यही वाला, यही वाला, यही वाला। एक बंद करो उसको जरा अच्छे से, यहाँ से मेरा एक हाथ फंसा हुआ है, बंद करो, वहाँ से क्लिक, जो लॉक है, लॉक से एक बार घुमाओ ना खाली, बस बस हो गया, हो गया, ठीक है। तो इसका जो है 7, अब तो 8 पे पहुंच गया ऐसा लग रहा है, थोड़ी ताकत ज़्यादा लग गई, बट एनीवे तो 8 का इसका Zero Error है। कितना है? Zero Error 8 का है। चलिए आइए नोट करते हैं। ओके, तो अभी हम लोगों ने Zero Error ले लिया। Zero Error हमारा कितना आया था बच्चा लोग? तो हमारा Zero Error जो डिवीजन आया था ना, +8 डिवीजन आया था भाई, 8 दिखा था हमको तो +8 है वो। बहुत सारे अलग अलग मेथड्स हो सकते हैं समझाने के, बहुत सारे टीचर्स कैसे समझाते हैं कि जैसे कि अगर है ना मेन लाइन के 0 से 0 नीचे रह गया, 0 नीचे रह गया तो इसको कहते हैं Positive Error, और अगर ये 0 ऊपर चला गया तो इसे कहते हैं Negative Error. वो तरीका भी सही है, बट मैं उसको इतना फॉलो नहीं करता हूँ। मैं खाली क्या देखता हूँ, 0 नीचे चला गया बाहर में जाए, 0 के ऊपर 7वां डिवीजन दिख रहा है ना, 7 is the zero error, +7। Are you understanding it? अरे it depends, किसी भी टीचर का मेथड रॉन्ग नहीं है, लेकिन मुझे ये मेथड ज्यादा पसंद है जो मैं यूज कर रहा हूँ। और वैसे ही लिसन, अगर ये 0 ऊपर निकल गया होगा तो इसका मतलब इसके पीछे 91 ही रह गया होगा, तो 91 मुझे दिख रहा है तो मैं कहता रहा हूँ -9। Are you guys understanding it? तो बात वही है, 0 नीचे रह गया इसका नाम Positive Error रख दिया, 0 ऊपर निकल गया उसका नाम Negative Error रख दिया। लेकिन हमें तो मालूम है ना कि 0 के नीचे कुछ 91 दिख रहा होगा। Are you guys understanding the point? Good. Anyway, तो Zero Error हमारे जो इस micrometer Screw Gauge का है वो +8 वाला है, लेकिन ये तो नंबर है, इसको रीडिंग में कैसे बदलेंगे? Least Count से मल्टीप्लाई करके। और Least Count कितना आया था? 0.001, तो ये हो जाएगा 0.008।
Is that okay guys? समझ में आ रहा है सभी के या नहीं? गुड। अच्छा, यहां पर मुझसे बेसिकली एक त्रुटि हो गई है। त्रुटि is a Sanskrit word for mistake. तो बेसिकली मुझसे गलती हो गई। गलती ये कि मैंने यहाँ पे जो micrometer का जो फोटो लगाया है, इसमें देखो 45 के बाद 0 दिख रहा है ना, मतलब इसे 50 वाला है, ये 50 वाला घूमता है। लेकिन अगर ये 50 वाला घूमता है तो उसका Least Count तो बदल जाएगा, क्योंकि डिवाइड फिर 100 से नहीं करेंगे 50 से करेंगे। नहीं, ऐसा नहीं है, Least Count नहीं बदलेगा, Least Count वही रहेगा। एक्चुअल इसमें क्या सीन है मालूम है, जो मेन स्केल है ना, मेन स्केल, उसमें 0.1 नहीं है, 0.1 का भी टुकड़ा है, 0.05 है। तो 0.05, अरे मतलब 1 मिलीमीटर के बीच में भी लाइंस दी हुई है। अरे 0 से 10 के बीच में सिर्फ 10 लाइंस नहीं है, बल्कि उन 10 लाइंस के बीच में भी एक एक लाइन है। तो 1 मिलीमीटर से भी आधा है वो, तो 0.05 है। तो 0.05 मेन स्केल रीडिंग है और वर्नियर स्केल के डिवीजन कितने हैं, 50 है। तो 50 से डिवाइड कर देंगे तो आपको वापस से 0.001 आ जाएगा। तो Least Count बदलेगा नहीं, समझे? वो अलग तरीके का micrometer है, अलग तरीके का। लेकिन हमारा जो micrometer है वो 100 वाला है। तो मुझे ये डायग्राम चेंज करना पड़ेगा, जिसको मैं बाद में चेंज कर दूंगा अभी फ्यूचर में। तो हमारे पास ये वाला नहीं है, हमारे पास कौन सा वाला है, 100 वाला है। 0 के नीचे 90 दिखता है हमको, ये पूरा घूम के वापस से 100 आता है। समझे कि नहीं समझे? अकल के पुतलों समझ में आया? चलो Zero Error नोट कर लिया हम लोगों ने। अब आइए रीडिंग निकालते हैं। तो हमको एक वायर दिया गया, भाई वायर का है, ये है वायर। तो इस वायर को लेते हैं और इस वायर का दो वायर्स दिए जाएंगे, हर एक वायर के लिए दो बार रीडिंग निकालना है। तो इस वायर की मैं एक रीडिंग निकालता हूँ, एक रीडिंग आप लोग निकालेंगे। चलिए, तो ये मैंने वायर लिया और इसके बीच में इसको घुमा के फंसा दिया। चलिए, ये तो बहुत ही बचकाना है देखने में, वर्नियर कैलिपर से भी थोड़ा ईजी है। मुझे बताइए मेंस के रीडिंग कितनी दिख रही है? पहले तो आप लोग जो दर्शक हैं वो लोग देख लीजिए, फिर बाद में मेरे स्टूडेंट्स देखेंगे, ठीक है। कितनी रीडिंग दिख रही है सभी को? मेन स्केल, भाई मेन स्केल पे क्या दिख रही है? जो लाइन दिख रही है बताओ, दो लाइंस दिख रही हैं। तो आप सभी लोग बहुत ही गौर से देखें, स्ट्रेट डाउन देखने पर जब मैं यहाँ पे देख रहा हूँ एकदम स्ट्रेट, तो अच्छे से सिर्फ और सिर्फ मुझे एक ही लाइन दिख रही है जीरो के बाद, तो मैं इसको 0.1 नोट करूंगा। आप कहेंगे कि सर थोड़ा सा आपने तिरछा किया तो सेकंड लाइन भी दिख रही है, लेकिन सेकंड लाइन अच्छे से नहीं दिख रही है ना, तो जब अच्छे से ना दिखे तो बेसिकली आप उसको नोट नहीं करेंगे। ये 0.2 नहीं लेना है आपको, आपको 0.1 लेना है, जो अच्छे से दिख रहा है वही लेना है। लिसन, यहाँ पे अब मैं जो बात बोलने वाला हूँ आपकी जिंदगी की सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वो ये है, ध्यान से सुनेंगे, थोड़ा दिमाग लगाएंगे, थोड़ा लॉजिक लगाएंगे। ये देखिए, ये जीरो की लाइन थी बराबर, ये वन लाइन थी और ये सेकंड लाइन थी, सेकंड लाइन। अब अगर मैं बहुत गौर से देखूं, सोचूं, समझूं ना, तो ये लाइन की भी कुछ चौड़ाई है, ये लाइन की भी कुछ चौड़ाई है। तो इसको अगर सिलेंडर ने आधे से ज्यादा ढका हुआ है ना, जब आधे से ज्यादा, तो इसे काउंट करना नहीं है, थोड़ा सा तो दिखेगा ये। तो ये दिमाग लगाओ जरा, इसको सिलेंडर ने आधे से ज्यादा कवर किया हुआ है, तो इसको काउंट नहीं करना, जो अच्छे से दिख रहा है उसको ही काउंट करना है, उसको लेना है, 0.1 लेना है। और लिसन, इस बात का सबूत क्या है कि ये 0.1 है? सबूत है यहाँ पे उसका 60-80 दिखना। 60-80 तो तब दिखना चाहिए जब कोई रीडिंग के आप बहुत आगे निकल गए हो। अरे क्योंकि यहां से यहां 100 है, अरे यहां से यहां 100 है, यहां से यहां 100 है, तो 60 80 तो तब होना चाहिए ना जब आप किसी रीडिंग के आगे निकल गए हो, जब जस्ट इसी रीडिंग के ऊपर हो आप, तो इसका 60 और 80 नहीं आ सकता है। ये 0.2 का 60 और 80 नहीं है, ये 0.1 का 60 या 80 है। समझो इस बात को। अरे यहां से यहां 100 है, यहां से यहां 100 है, तो अगर इसी के ऊपर चढ़ के आपने 0.2 भी नोट कर लिया, 80 भी नोट कर लिया, तो आप बिल्कुल गलत कर रहे हो। अबे 0.1 नोट करो, उसका 80 है ये। इसका 0.2 का 80 कब आएगा? जब सिलेंडर थोड़ा और पीछे चला जाएगा और फिर यहाँ पे तीसरी वाली रीडिंग यहाँ पे होगी, यहाँ पे कहीं सिलेंडर के अंदर बंद होगी, सिलेंडर के अंदर कहीं तीसरी रीडिंग बंद होगी। 0.2 के आप आगे निकल चुके हो। Are you guys understanding it? 1 2, और ये यहाँ पे, ये तो यहाँ पर 0.2 दिख रहा है, वो नोट करेंगे, और यहाँ पर आपको 60 80 70 दिख रहा होगा। लेकिन लेकिन सुनो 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 सुनो, लेकिन कभी ऐसा भी हो सकता है जिंदगी में, ध्यान दो ध्यान दो, ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे आपको 0 दिखा, ये 1 दिखा, ये 2 दिखा, और सुनो ये बिल्कुल ऐसा है, और यहाँ पे दिख रहा है 5 10, तो फिर ये बराबर है, भले से ये आधा थोड़ा सा छुपाओ, पूरा तो छुपा होगा नहीं, थोड़ा छुपाओ, इस पे आ गया, आपको फिर ये नोट करना है, क्यों? क्योंकि 5 10 दिख रहा है तो ये इसी का 5 10 है। अरे इसका 5 10 नहीं हो सकता है, 0.2 का तो बल्कि 90 90 95 होना चाहिए, 90 95 होना चाहिए, 80 होना चाहिए। Are you understanding it? तो अगर ये इस पे आया तो ये थोड़ा लॉजिक लगाना पड़ता है भाई, लॉजिक लगाना पड़ता है, अकल लगानी पड़ती है। अबे तुम सोचो, यहां पर दिख रहा है 1 और 2 भी दिख रहा है, लेकिन 2 बहुत हल्का दिख रहा है, आधे से भी कम दिख रहा है, तो ये 2 का 80 कैसे हो सकता है? अरे 2 का 80, ये 1 का 80 है ये, समझे?
1 का।
तो ऐसा थोड़ा इंसानी दिमाग इस्तेमाल करो। हमारा ब्रेन बहुत ही इंटेलिजेंट है, बहुत ही टैलेंटेड है, ब्रेन बहुत ही मार्वेलस काइंड ऑफ ऑर्गन है। तो अगर दिमाग अप्लाई करोगे तो मालूम पड़ेगा आपको कि ये 1 वाले का 80 है। लेकिन अगर सपोज ये कुछ ऐसा होता, सुनो सुनो, मान लो कि वायर की लंबाई ऐसी कुछ होती है ऐसी, तो अब ये 2 है, लिसन, ये 2 है, बताओ कैसे 2 है ये? हालांकि दिख रहा नहीं है लेकिन ये 2 है, ये 2 है, क्यों? क्योंकि इसे 5 10 दिख रहा है और 2 हल्का सा दिख रहा है, 2 हल्का दिख रहा है, तो 0.2 का ये 5 है, 0.2 का 5 है ये। Are you guys getting it?
Yes sir.
समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो?
Yes.
Very nice. तो बेसिकली इस वायर की हमको लंबाई आ चुकी है, 80 दिख रहा था ना कुछ, तो कितना दिख रहा है, मतलब लंबाई नहीं चौड़ाई, डायमीटर कितना दिख रहा था भाई? 0.1 मेन स्केल, लोगो मैं लिख रहा हूँ 0.1 मेन स्केल, सर्कुलर स्केल कितना है? 86 है, 85 के ऊपर एक लाइन है, देखो 85 के ऊपर एक लाइन दिख रही है कि नहीं दिख रही है? 85 के ऊपर एक लाइन, 86 है, मुझे दिख रहा है 85 के ऊपर एक लाइन, इधर लाओ, इधर लाओ एक सेकंड। सो बेसिकली ये ध्यान से अगर देखेंगे 85 के ऊपर एक लाइन है, अरे दो लाइन है बल्कि, 85 के ऊपर दो लाइन है, 87 87, तो बेसिकली ये 0.1 और 87, ठीक है 87। तो यहाँ पे मैं 87 नोट करूंगा, लेकिन ये तो रीडिंग नहीं है, ये तो नंबर है। यहाँ पे रीडिंग बनाएंगे 0.087, किससे मल्टीप्लाई करके? Least Count से, तो 0.001 से मल्टीप्लाई किया 0.087 बन गया। अब टोटल रीडिंग कितनी आ जाएगी? 0.187, that's it. ऐसे एक और बार निकालेंगे तो शायद 0.185 आ जाए या 0.192 आ जाए, पर उसका मीन निकाल लेंगे। तो अब ये काम आप लोग करने वाले हैं, समझ में आया कि नहीं समझ में आया बेटा?
और लिसन, थोड़ा अगर दिमाग लगाओगे, अरे थोड़ा दिमाग लगाओगे, लिसन लिसन लिसन। अच्छा बाय the way listen, ये तो टोटल रीडिंग हुई अभी, अभी ये तो बाकी है। मीन आने के बाद एक second, where is the zero error? इसमें Zero Error का तो कुछ कॉलम ही नहीं बना हुआ है गलती से। हाँ है। मीन में से Zero Error माइनस करना है, तो मीन जो आ जाएगा, अच्छा मैं मान लेता हूँ, सपोज मैं तुमको दिखा देता हूँ, मान लो 0.187 वापस से आ गया, तो मीन कितना आ जाएगा 0.187 आ जाएगा। और Zero Error कितना था, Zero Error कितना, अरे मीन में से Zero Error माइनस करना है, 0.008 था, हाँ, और वो भी प्लस वाला था, तो ये बन जाएगा आपका 0.187 माइनस Zero Error कितना था, Zero Error था प्लस 0.008, तो आपका आंसर आ जाएगा 0.19, सॉरी 179, 179, तो 179, 0.179। लिसन, 2 मिलीमीटर से कम आ रहा है। 0.1 सेंटीमीटर का मतलब होता है 1 मिलीमीटर, और 0.2 का मतलब होता है, अरे अगर 200 आ रहा होता तो 2 मिलीमीटर हो गया ना, 0.2, अरे 0.100 मतलब 1 मिलीमीटर, 0.200 मतलब 2 मिलीमीटर, तो 1 और 2 मिलीमीटर के बीच में। Let's check, let's check, ये देखो, देखो इधर देखो, इसकी चौड़ाई देखो, अरे भाई किधर गया, यहां से देखो, इसकी चौड़ाई 2 मिलीमीटर से कम है कि नहीं, 1 से ज्यादा है कि नहीं, 2 से कम है कि नहीं, ध्यान से देखो इसको, इसको जूम करो, ये 1 से ज्यादा है, यस, और 2 से कम है। अबे देखो ध्यान से इसकी चौड़ाई, ये 1 से ज्यादा है, 2 से कम है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, हाँ के ना, तो बिल्कुल हमने सही निकाला है। Have you understood this thing? तो इसी तरीके से आप लोग बाकी का भी रीडिंग्स निकाल लेंगे, उसके बाद हम व्यूअर्स को पूरा रीडिंग्स यहाँ का दिखाने वाले हैं, ठीक है।